तो दोस्तों, आज की वीडियो में आपको बताया जाएगा पशु के थन से दूध नहीं आ रहा है, या दोस्तों मैं आपको बता दूं, चाहे आपका कोई भी पशु है, चाहे गाय है, चाहे भैंस है, चाहे भेड़ है या बकरी है, ये सभी के लिए वीडियो है, सभी के लिए ये ट्रीटमेंट है। तो अगर आपके पशु के थन से दूध नहीं आ रहा है, थन में कोई रुकावट हो रही है, या थन में कोई गांठ है, या थन कठोर हो गया है, सख्त हो गया है, हार्ड हो गया है, और या थन कई बार सॉफ्ट भी रहता है, नरम भी रहता है, लेकिन फिर भी उसके अंदर से दूध नहीं आता है, या कई बार ऐसा लगता है दोस्तों कि थन के अंदर दूध तो भरा रहता है लेकिन दूध थन से बाहर नहीं आ रहा है, उसके अंदर जाला बन जाता है जो कि दूध को बाहर नहीं आने देता है। तो इस तरह की सभी समस्याओं का इलाज आपको बताऊंगा। और एक बात बता दूं दोस्तों कि ये इलाज आप मात्र कुछ दवाइयों से कर सकते हैं, इसमें कोई इंजेक्शन की ज़रूरत नहीं है, आप खुद अपने हाथ से कर सकते हैं, किसी डॉक्टर को भी बुलाने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों ये कौन सी दवाइयाँ हैं, दवाइयाँ भी मात्र दो ही हैं दोस्तों। तो ये दो दवाइयाँ कौन सी है, कब कितनी कैसे देनी है, वो सब कंप्लीट जानकारी आज आपको इस वीडियो में दूंगा। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शीशपाल मलिक और आप देख रहे हैं आप सबका पसंदीदा YouTube channel today farming zone. तो स्वागत है दोस्तों आप सभी का। और दोस्तों डेयरी फार्मिंग व पशुपालन की रोजाना की ताज़ा जानकारी भरी वीडियो देखते रहने के लिए जिन मेरे भाइयों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बाजू में जो घंटी का बटन है उसको भी दबाकर ऑल पर सेट कर लें।
ਨਮਸਕਾਰ, ਰਾਮ ਰਾਮ ਸਾਰੇ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਆਪਣੇ ਭਾਈ ਦਾ ਚੈਨਲ ਕੋ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੀਏ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਆਪਾਂ ਹੌਸਲਾ ਵਧਾਈ ਕਰੀਏ। ਸਰਸਵਤੀ ਡੇਅਰੀ ਫਾਰਮ ਤੋਂ ਪਵਿੱਤਰ ਤੇ ਲੰਬੜਦਾਰ ਅਸੀਂ ਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸਾਰੇ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ।
और दोस्तों अगर आप फेसबुक पर हमारी ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक को फॉलो कर लीजिए, साथ ही हमारे Facebook page today farming zone को भी फॉलो कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि अगर आपके पशु के थन के अंदर गांठ है, बड़ी गांठ है, बहुत बड़ी गांठ है, पुरानी गांठ है, तो दोस्तों इसके लिए सही तो ये रहेगा कि एक टीथ ट्यूमर एक्सट्रैक्टर आता है जो कि आप सामने स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो इसके प्रयोग से आप चाहे पशु के थन में कहीं भी गांठ हो, चाहे नोक पर हो, चाहे थन के बीच में हो या फिर ऊपर हो, तो वो गांठ इसके द्वारा आप निकाल सकते हैं। आपने लेकिन ये खुद नहीं निकालनी है, आपने खुद इसका प्रयोग नहीं करना है। किसी अच्छे डॉक्टर से ध्यान दे, किसी अच्छे चिकित्सक से, किसी अच्छे डॉक्टर से, जो कोई नए सिखिया होते हैं उनको हाथ नहीं लगाने देना है, क्योंकि दोस्तों ये एक ऐसा नाजुक मामला होता है। अगर इसमें थोड़ी सी भी गड़बड़ हो गई तो आपके पशु का थन पूरी ज़िंदगी के लिए ख़त्म हो सकता है। तो किसी अच्छे डॉक्टर से ही ये जो टीथ ट्यूमर एक्सट्रैक्टर है इसका प्रयोग करवाए। और इसके नोक पर छोटे छोटे ब्लेड होते हैं दोस्तों, तो ये थन के अंदर जब घुसाते हैं तो वो छोटे छोटे ब्लेड जो है वो अंदर थन के अंदर जो गांठ होती है उसको काट देते हैं और थन से दूध आने लगता है। तो दोस्तों ये तो हो गई एक अलग बात। तो अब आते हैं अपने इलाज पर। तो दोस्तों उसके लिए आपने क्या करना है, आप एक सामने पाउडर देख रहे हैं, नाम है SPE 15 यानी कि SPE 15। तो दोस्तों इसमें 12.4 ग्राम के पाँच पाउच आते हैं जो कि आप सामने स्क्रीन पर देख सकते हैं। इस तरह का ये एक पाउच होता है। तो दोस्तों इस SPE 15 powder में क्या होता है, इसमें पोटेशियम आयोडाइड होता है प्रचुर मात्रा में, सेराटियोपेप्टिडाइज होता है, नाइसिन होता है, सिलिमिन होता है। तो दोस्तों ये सभी जो थनों में जितनी भी प्रकार की दिक्कतें होती हैं उनके लिए बहुत ही लाभदायक होते हैं। जैसे थनों में क्या-क्या दिक्कत होती है, जैसे थनों के अंदर सूजन आ जाती है, स्वेलिंग आ जाती है, या फिर थनों के अंदर गांठ हो जाती है, थन हार्ड हो जाता है, बहुत सख्त हो जाता है, दूध उससे नहीं आता है। तो इस तरह की सभी दिक्कतों में इसका प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा दोस्तों थनों की कुछ और भी दिक्कतें होती हैं, जैसे थनों में फाइब्रोसिस हो जाता है या फिर फंगल मस्टाइटिस हो जाता है। तो उस तरह के थनैला रोगों में भी इसका बहुत ही अच्छा फ़ायदा देखा जाता है। तो दोस्तों ये तो थनों के लिए एक वरदान का काम करता है SPE 15 powder. ये आपने इसका कितना डोज देना है, तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया ये इसमें 12.4 ग्राम के पाँच पाउच आते हैं। तो ये एक पाउच आपने जो बड़ी गाय भैंसे हैं उनको देना है, और जो छोटे पशु है जैसे भेड़ बकरी है उनको आपने ये आधा पाउच रोज़ का देना है। देना कैसे है, तो दोस्तों ये आप सीधे पानी में घोलकर भी पिला सकते हैं, या तो जो दाना मिश्रण दलिया वगैरह फीड बंटा जो भी अपने पशुओं को खिला रहे हैं उसमें मिलाकर खिला सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह की सभी समस्याओं को ठीक करने के लिए एक दूसरी गोली आती है, बोलस आती है, जिसका नाम है आर्थ्रिसोल बोलस, जो कि आप सामने स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपके पशु के थनों में सूजन है या गांठ है तो उसमें इसका बहुत ही अच्छा बेनिफिट देखने को मिलता है। तो ये दोस्तों बड़े गाय भैंसों में दो गोली सुबह दो गोली शाम को लगातार पाँच दिन आपने देनी है। और जो छोटी भेड़ बकरियां हैं उनमें आधी गोली सुबह आधी गोली शाम को, ये भी पाँच दिन लगातार आपने देनी है। तो दोस्तों ये तो है इस तरह की सभी समस्याओं का इलाज। तो अगर आप इस तरह के रोगों को जल्द से जल्द ठीक करना चाहते हैं, क्योंकि दोस्तों यहाँ मैं आपको बता दूं कि आपके पशु में जो थनों की बीमारी होती है या थनैला रोग जिसको कहते हैं, मस्टाइटिस इंग्लिश में बोलते हैं, तो दोस्तों इस तरह की किसी भी समस्या में आप जितना भी लेट करोगे उतनी ही समस्या बढ़ती जाएगी और ज़्यादा लेट करोगे तो हो सकता है आपके पशु के थन ज़िंदगी भर के लिए ख़त्म हो जाए। तो इस तरह के केस में कभी भी देर नहीं करनी चाहिए। जब भी आपको पता चले तुरंत उसका इलाज शुरू कर देना चाहिए, तुरंत अच्छे डॉक्टर को दिखाना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ मैं बता रहा था ये जो पाउडर है spe 15 और एक गोली है आर्थ्रोसोल बोलस, तो इनके उपयोग से जो मैंने समस्याएं वीडियो की शुरुआत में बताई थी वो सभी समस्याएं ठीक हो जाएंगी। लेकिन आप उनको जल्द से जल्द ठीक करना चाहते हैं, तुरंत बहुत फास्ट उसका रिजल्ट चाहते हैं, तो उसके लिए आपको सपोर्टिंग थेरेपी के रूप में ये एक हिलेंट स्प्रे आता है विरबैक कंपनी का, जो कि सूजन में और गांठ में बहुत ही बेनिफिट देता है, तो इसका प्रयोग आप कर सकते हैं। दूसरा दोस्तों एक विटामिन एच के बहुत सारे प्रोडक्ट आते हैं, वो आप बड़े पशुओं को 15 से 20 एम एल रोज़ का रोटी पे चौपड़ के दे दीजिए, और जो छोटी भेड़ बकरियां हैं उनको 3 से 5 एम एल आप रोटी पे चौपड़ के या फिर दाना मिश्रण में दे सकते हैं। पानी से ये बचा के देना होता है, पानी के साथ ये काम नहीं करता है, तो पानी से बचा के दे दे, भूखा पेट देख के दे। तो दोस्तों ये जो ट्रीटमेंट है ये अगर आप अपने पशुओं को देंगे तो आपके पशुओं की जितनी भी समस्याएं मैंने वीडियो की शुरुआत में बताई थी वो सब ठीक हो जाएंगी। आगे आप पशुओं की कौन सी समस्या पर, कौन सी बीमारी पर वीडियो चाहते हैं उसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें। जिस भी पशुओं की समस्या पर या बीमारी पर ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट आएंगे उसी पर अगली वीडियो बना दूंगा, उसकी पूरी जानकारी दूंगा, उसका पूरा 100% इलाज बताऊंगा। तो जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करते जाइए, बाजू में जो घंटी का बटन है उसको भी दबाकर ऑल पर सेट करते जाइए। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, जल्द ही मिलते हैं एक और नई वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।